आशा कारेक्रा जम्मु कश्मीर के ग्रामीर क्षेत्रों में आज महिलाओं और बच्चों तक स्वास्त सेवायद पहुच रही है। प्रदेश के गाउं में जहां एक तरफ महिलाओं की स्तिहत सुधर रही है वही मात्रत्व मृत्युदर एवं शिशु मृत्युदर में कमी आ रही है आज प्रदेश के गाउं में मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया एवं हैजा जैसी बीमारियां भी कम हो रही है प्रदेश के ग्राम्मीर क्षेत्रों की सूरत बदली है क्योंकि उन्हें आशाकार्यकर्ताओं का साथ मिला है जी हाँ, प्रदेश की महिलाओं और नवजातों के लिए आशाकार्यकर्ता उम्मीर की नई किरण बन कर आई है आज इन्ही की बदलत गाउं देहात के एक शेत्रों में सस्ती और बढ़िया स्वास्त सेगाय पहुच रही है चलिए, आपको इनके बारे में बताते हैं राष्ट्रिय ग्रामनीर स्वास्त मिशन के तहट प्रतियेक गाउं के लिए एक प्रशिक्षित महिला सामुदाइक स्वास्त कार्यकर्ता उपलब्ध कराई गई है आम बोलचाल की भाषा में इन्हें ही एक फ्रोडाइटिड सोशल हेल्थ आक्टिविस्ट यानि की आशा कहते हैं आशा कार्यकर्ताओं को गाउं से ही चुना जाता है इसलिए वो गाउं के प्रति उत्तरदाई होती है आम तोर पर अपने गाउं के बारे में उन्हें बहुत कुछ मालूम होता है जिसे किसका घर कहां है? कौन सा रास्ता कहां जाता है? या तायात के साधन क्या है? आदे आशा कार्यकर्ताओं गाउं और सहायक नर्स दाई के बीच एक कड़ी की भूमिका नभाती है आशा कार्यकर्ताओं अपनी पंचायत के प्रती जवाब दे होती हैं इसलिए सभी तरह के ठीका करण कार्यकर्म को बढ़ावा देने जननी शिशू स्वास्त कार्यकर्म के बारे में जागरुपता फैलाने घरों में शौचालयों के नजबान करवाने और स्वास्त की देखभाल से संबंधत अन्य किसी तरह के कार्यक्रमों में वांगन बाडी, कार्यकर्ताओं और ए-ए-ण-एम आदी विभागों के कर्मचारियों को अपना सहियोग देती हैं स्वयम सहायतास समूहों को सशक्त करने में भी इनका महत्वपूर्ण योगदान है ग्रामनीड क्षेत्रों में संसाधनों के अभाव में भी नवजात शजुओं की देखभाल किस तरह की जानी चाहिए इस बात की जानकारी इन्हें होती है आज देश में आठ लाग से अधिक आशा कारे करताएं हैं जो करमठता, निष्ठा और संकल्प शक्ति के साथ भारत में गाउं की सूरत बदल रही हैं भारत की बड़ी ग्रामनीड आबादी तक इनकी पहुँच है लोगों से इनका लगाव इतना खास है कि आम तोर पर लोग इन्हें आशा कारे करता नहीं आशा बेहन या आशा दीवी कहकर गुलाते हैं बढ़ती हुई आबादी भारत के लिए विक्राल समस्या बनती जा रही है विकास शील देश होने के कारण भारत सरकार जनसंख्या नियंतरण के लिए कई तरह के कारिक्रम चला रही है भारत में बढ़ती हुई आबादी का एक मुख्य कारण लोगों में जागरुकता का अभाव भी है ग्रामीड क्षेत्रों में ये आशक कार्य करता है महिलाओं को गर्भ निरोध के उपाय बताने के साथ स्वास्त केंद्रों से सहायता भी दिलवा रही है भारत सरकार की महत्वकांशी योजना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को ग्रामस्तर पर सफल बनाने के लिए ये कार्य करता है महिला इवं, बाल विकास मंत्राले, स्वास्त इवं, परिवार कल्यान मंत्राले और मानव संसाधन विकास मंत्राले के साथ मिलकर कई तरह के कार्य कर रही है जिससे लड़कियों के साथ होने वाला भेद्धाव दूर हो रहा उनके प्रती लोगों की नकरात्मक मानसिक्ता बदल रही है इसी तरह सुकन्या सम्रिद्धी योजना के बारे में घर घर जाकर बताने में भी इनका एहम योगतान है इस योजना के तहट आशा कारे करता हैं कन्या के माता पिता को कन्या के नाम से खाता खोलने के लिए प्रेरित कर रही है गाउं में आज तेजी से घर घर गैस तलेंजर लग रही हैं क्योंकि प्रधान मंत्री उज्वला योजना के तहत गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली महिलाओं को आशाकारे करताओं इसके बारे में जागरुप कर रही है आशाकारे करताओं संग नारी भर रही है उडान ना कोई अर्चन ना कोई धकान